क्या आपने कभी सोचा है कि हापुस आम इतना famous kyu है? हर रीजन की एक खास बात होती है, जैसे कि आप गांव जाए तब आपके दोस्त वहां की स्पेशल डिश या चीज लाने की रिक्वेस्ट करते हैं, जो सिर्फ वहां ही खास तौर पर पाई जाती हैं। ऐसे यूनिक चीजों को हम Geographical Indication जीआई से सुरक्षित करते हैं। बाकी सारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की तरह जीआई भी एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, जो प्रोडक्ट्स पर इस्तेमाल किया जाने वाला एक इंडिकेशन है। जिन चीजों का एक स्पेशल Geographical ओरिजिन होता है, उस ओरिजिनल प्लेस की क्वालिटीज और रेप्यूटेशन को प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है। एग्जाम्पल के लिए Nagpur ke oranges, जो अपने खट्टे मीठे स्वाद के लिए famous है, इन्हें एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में ही उगाया जाता है, क्योंकि इन्हें दूसरी जगह उगाने पर आपको वो क्वालिटीज नहीं मिलेगी। क्या आपको पता है दार्जिलिंग चाय को भारत का सबसे पहला जीआई टैग का सम्मान मिला है। भारत में ये Geographical Indication of Goods Registration and Protection Act 1999 and Rules 2002 से गवर्न होता है। Agricultural products, food items, wines and spirit drinks, handicrafts और इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के लिए जीआई का इस्तेमाल किया जाता है। जीआई मुख्य रूप से एक पर्टिकुलर प्लेस के लोगों के स्किल्स और एनवायरमेंटल फैक्टर्स के बारे में बताता है, जैसे कि कुल्लू मनाली के शॉल, ये हैंडीक्राफ्ट्स वहां के लोगों के ह्यूमन स्किल्स दिखाता है। वैसे ही बासमती राइस पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश की एग्रीकल्चरल विशेषताएं बताते हैं। जीआई रजिस्ट्रेशंस के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि फेक प्रोडक्ट्स पर रोक लगता है, एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा मिलता है, उस जगह के टूरिज्म को बढ़ाता है, प्रोड्यूसर्स की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी बढ़ती है। प्रोडक्ट बनाने वाले कोई एसोसिएशन या ऑर्गेनाइजेशन, राज्य सरकार के अंडर कोई संगठन और एक्ट के तहत एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटीज जीआई के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने जीआई से रिलेटेड बेसिक जानकारी पाई। नेक्स्ट वीडियो में हम रजिस्ट्रेशन एंड रिन्यूअल प्रोसेस और इन्फ्रिंजमेंट के बारे में जानेंगे।